Hey guys, this is Kuldeep and you watching UPSC Library. So आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे Global Hunger Index 2020 के बारे में। सो, अभी हाल फिलहाल में ही Global Hunger Index 2020 की रिपोर्ट्स आई है। सो, उस रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग इंडिया की जो पोजीशन है, या जो इंडिया की जो रैंक है 94 है आउट ऑफ 107 में। सो 107 कंट्रीज़ में इंडिया की पोजीशन सिर्फ 94 है, जो काफ़ी कम है। सो, इस चीज़ को इस लेक्चर में हम देखें आखिर आखिर इंडिया की पोजीशन इसमें इन सब कंट्री में आखिर इतनी कम क्यों है। So why India ranking is low, ये इस लेक्चर की मेन पॉइंट होंगे। सो ये जानेंगे। Then इसके बाद में अंडर न्यूट्रिशन, सो तो टाइप ऑफ अंडर न्यूट्रिशन पढ़ेंगे because जो global index global hunger index की रिपोर्ट है इसमें काफ़ी सारे ऐसे मेजर्स लिए जाते हैं जो मेजर्स मतलब लिए जाते हैं जो इस रिपोर्ट को पूरा कंप्लीट करते हैं। सो जानेंगे इस वीडियोस में। Then इसके बाद ये न्यूज़ का न्यूज़ का कटआउट है, उसमें लिखा है कि India rank 94 out of 107 nation in the global hunger index और कैट और इंडिया को जो कैटेगराइज किया है सीरियस। सो इंडिया की जो पोजीशन है वो अभी सीरियस है। सो सीरियस की कैटेगरीज में इंडिया को रखा गया है। सो आप UPSC Library को टेलीग्राम, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई हैं। So India rank 94 among the 107 nation. So 107 countries में जो सो 107 कंट्रीज को लेके ये global Global Hunger Index 2020 बनाया जाता है। सो 107 कंट्रीज को लेके इस बनाया। सो 107 कंट्रीज में इंडिया की पोजीशन 94 दे रखी है। So 94 out of 107 nation in the global hunger index 2020 and is in the serious hunger category. So और इंडिया को जो, जो सीरियस हंगर कैटेगरी में डाला गया है। So and with the expert blaming poor implementation, और एक्सपर्ट ने बोला है कि इंडिया की जो जो यस जो है वो किस वजह से पुअर इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस है, जो जो इम्प्लीमेंटेशन है वो काफ़ी पुअर है। And lack of effective monitoring, और जो मॉनिटरिंग है वो काफ़ी उसमें इफेक्टिव लैक मतलब इफेक्टिव मॉनिटरिंग नहीं है। सो काफ़ी इसमें कमी है। Then उसके बाद short approach in tackling malnutrition, जो माल न्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है उसको ढंग से उसको ट्रीट नहीं किया जाए, उसके ढंग के जो अप्रोच जो इसको अप्रोच की जा रही है माल न्यूट्रिशन को टैकल करने के लिए वो ठीक नहीं है। Then poor performance by the large state, और जो भी इंडिया के बड़े स्टेट हैं लाइक यूपी, बिहार, यूपी, बिहार, झारखंड, ये स्टेट हो गए, तो इन इन सो, सो इन स्टेट में अगर इस सो इन दो अगर इन जैसे बड़े स्टेट में इंडिया के जो बड़े स्टेट अगर इनमें से सब चीज़ें ये प्रॉब्लम होगी तो वो एक इंडिया को रिप्रेजेंट करेंगे। और इनकी because इन दो इन दो because in इस, इन स्टेट्स में पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा होती है। सो, इन स्टेट की जो पॉपुलेशन होती है वो काफ़ी ज़्यादा मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट होती है। सो, इसी वजह से ये काफ़ी चार से पाँच स्टेट काफ़ी बड़े स्टेट होते हैं वो वो इंडिया को रिप्रेजेंट करना है। सो इसी वजह से इंडिया की पोजीशन और ज़्यादा नीचे गिरती आई। So large states so perform low so इसी वजह से poor performance by the large state behind the low ranking. So इनमें बड़े स्टेट्स का काफ़ी बड़ा आ गया because of large population. Then इसके बाद लास्ट ईयर जो इंडिया की जो रैंक थी वन जीरो टू थी out of the one seventy nation. So पहले लास्ट ईयर वन हंड्रेड सेवन में था, then इस साल वन जीरो सेवन। सो दस कम कर दीजिए, सो इससे पता चल जाएगा, मतलब ये एक मोटा मोटा आइडिया दे रखा है। Then इसके बाद सो इंडिया की जो नेबरिंग कंट्री हैं लाइक बांग्लादेश हो गया, म्यांमार हो गया, पाकिस्तान हो गया, पाकिस्तान, ये सब इनको मतलब two are the serious category, but मतलब ये भी सीरियस कैटेगरी में, बट इनकी जो रैंक है वो इंडिया से काफ़ी अच्छी, higher than the India in the year hunger index. So इस वजह से इंडिया के जो नेबरिंग कंट्री उनकी पोजीशन तो ठीक है, बट इंडिया की पोजीशन थोड़ी ठीक नहीं है। सो वाइल सो इसके अलावा बांग्लादेश की जो रैंकिंग है सेवेंटी फाइव, और बांग्लादेश और म्यांमार पाकिस्तान इनकी भी है रेस्पेक्टिवली दे रखी है seventy eight and eighty eight. So Bangladesh को इस हिसाब से, बांग्लादेश को मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी हाल फिलहाल में बांग्लादेश ने, Bangladesh about to beat India regional per capita, जो इंडिया की जो पर कैपिटा इनकम होती है वो बांग्लादेश के द्वारा बीट की बीट करने वाले। सो इसी वजह से मैं बांग्लादेश का पॉइंट अलग से बताया। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then इसके बाद seventy nation including China, Belarus, Ukraine, Turkey, Cuba and Kuwait, मतलब इनको मिला के सेवेंटी नेशन ऐसे हैं ऐसे उन्होंने टॉप किया इस Global Hunger Index में, और स्कोर ऑफ लेस, और उनका जो स्कोर है फाइव से कम है, मतलब लेस देन फाइव है। सो इसी वजह से इन्होंने उस रैंकिंग में टॉप किया। सो सो ये सब, ये सारी details the website of the global hunger इन पर पड़ी हुई। So that the tracks hunger amount. So इसी वजह से इन सेवनटीन कंट्रीज ऐसे हैं जिनका स्कोर अंडर फाइव मतलब पाँच से कम है। सो Global Hunger Index, आखिर ये Global Hunger Index होता क्या है? सो ये एक रिपोर्ट है जो कि पब्लिक किया जाती है, रिलीज मतलब एनुअली, मतलब एक ये एनुअली आती है, और ये दो, दो इंस्टीट्यूशन के द्वारा इसको रिलीज किया जाता है। पहली है वेल्थ हंगर लाइफ, मतलब well hunger life, then concern world wide. So ये दो हैं, ये दोनों मिलके इस Global Hunger Index को रिलीज करते हैं और ये एनुअली रिलीज होते हैं। सो इस, इस पॉइंट को याद रखना। Then इसके बाद global hunger, global hunger index score are based on the formula that capture three dimension of hunger. जो हंगर की जो तीन डायमेंशन है उसके बेसिस पर ही ये Global Hunger Index के स्कोर बनते हैं, मतलब निकलते हैं। सो इनमें इन्हें पहला है insufficient caloric intake, then child under nutrition, then child mortality. मतलब ओवरऑल हिसाब से इसमें चाइल्ड की, चाइल्ड की हेल्थ पर या चाइल्ड के न्यूट्रिशन पर वो फोकस करते हैं ज़्यादातर। सो और इन सब चीज़ में और चाइल्ड के उसमें से भी ना ऐसे फोर कंपोनेंट को वो इंडिकेटर है, उनमें से ये सब चीज़ें करते हैं। उनमें फोर कंपोनेंट कौन से हैं ये देखिए। So different type of under nutrition है। सो ये तो हो गई एक बच्चे की normal height. So normal height हो गया, इसमें नॉर्मल वेट हो गया, नॉर्मल साइज हो गया। सो ये हो गया नॉर्मल। अगर कोई बच्चा नॉर्मल तो ऐसा होगा। सो अगर सो ये तो हो गया। Then इसके बाद हो वेस्टिंग। सो वेस्टिंग में क्या होता है, मतलब हाइट तो बिल्कुल ठीक है बट मतलब लो वेट है फॉर, मतलब हाइट के हिसाब से उसका वेट नहीं है, तो उसको बोलते हैं हम वेस्टिंग। Then इसके हिसाब देन नेक्स्ट है स्टंटिंग। स्टंटिंग में लो हाइट है फॉर एज, मतलब जो एज के हिसाब से हाइट की कमी रह जाती है, सो उसको बोलते हैं स्टंटिंग। Then इसके बाद थर्ड है अंडर वेट। अंडर वेट का मतलब लो वेट फॉर एज, मतलब एज के हिसाब से वेट कम है, वेट भी कम है, हाइट कम है, सो इसको बोलते हैं अंडर वेट। सो ऐसे चार कंपोनेंट है different type of under nutrition. So इस चीज को याद रखना, ये एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Then इसके बाद global hunger index rank countries on the hundred point scale, मतलब जो कंट्रीज को जो रैंक होती है, जो पॉइंट्स दिए जाते हैं वो जीरो से लेके हंड्रेड के बीच में दिए जाते हैं। सो जिसका जितना कम स्कोर होगा उसकी रैंकिंग उतनी अच्छी होगी। So with zero being a best score, zero के पास जितना जिसका स्कोर अच्छा होगा वो बेस्ट स्कोर होगा, लाइक उसको बोला जाएगा नो हंगर। और जिसका हंड्रेड के पास होगा we being the worst, उसको और ज़्यादा बुरा बोला, मतलब गंदा स्कोर होगा। Then value less than ten reflect low hunger. So जिसकी पॉइंट्स मतलब इसका मतलब स्कोर दस से कम होगा वो लो हंगर को रिप्रेजेंट करेगा। Then इसके बाद इसका स्कोर ट्वेंटी से लेकर थर्टी फोर पॉइंट नाइन तक होगा, वो इंडिकेट करेगा सीरियस हंगर। सो इंडिया की पोजीशन है सीरियस हंगर में। Then इसके बाद इसकी वैल्यू है जिसका स्कोर थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी नाइन पॉइंट नाइन के बीच में आएगा, उसकी सिचुएशन या उसकी जो कंडीशन है उसको कैटेगरी करेगा अलार्मिंग वाले में। Then इसके बाद अगर उसका किसी स्कोर फिफ्टी से फिफ्टी है या फिफ्टी के अबव है या फिफ्टी से ज़्यादा है तो वो एक्सट्रीमली अलार्मिंग सिचुएशन होगी उस कंट्री के लिए। सो इस चीज़ को आप याद रखना। Then इसके बाद जो रिपोर्ट है, सो इस, इस, सो इस रिपोर्ट के according world wide hunger represent by a global hunger index score है जो 18.2, मतलब वर्ल्ड में जो एवरेज निकालेंगे सबका तो 18.2 आई है हंगर के। सो जो कि एक मॉडरेट लेवल है, डाउन फ्रॉम द 2000, दो हज़ार में, सन दो हज़ार में जो कि स्कोर था 28.2, जो कि पहले सीरियस था। सो ये कम हो गया, तो इस वजह से ये काफ़ी मॉडरेट लेवल है, मतलब दो हज़ार, सन 2000 से लेकर दो हज़ार अभी क्या चल रहा है ट्वेंटी ट्वेंटी, सो बीस साल में इतना कम हुआ। सो ये, ये ठीक है। सो, सो अगर इसको हम इंडिया के लेवल, इंडिया में इंडिया से कंपेयर करें विद द स्कोर पर 27.2, जी जो कि इंडिया का स्कोर है, India has level of hunger that is serious category, जो कि इंडिया को सीरियस कैटेगरी में लाया गया। सो इस चीज़ को याद रखना।
देन इसके बाद जो फैक्टर ऐसे कौन से इसमें जो वर्क करते हैं, सो, इसमें पहला फैक्टर है, मतलब इसमें ये फैक्टर कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक है, ये फैक्टर पहले ये इसमें है, लेकिन ये इस जो 2020 के जो इंडेक्स है उसमें कोविड नाइन्टीन फैक्टर का उसमें यूज नहीं है, मतलब इसका वर्क रोल नहीं था। So COVID nineteen pandemic and the resulting economic downturn as well as a massive outbreak of desert locust, मतलब एक साथ पहले तो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक चला, देन उसके बाद इकोनॉमिक डाउन इकोनॉमिक इंटरेस्ट इंडस्ट्री चला था बाकी कंट्री में, देन उसके बाद जो डेजर्ट लोकस्ट का जो चला था मैसिव आउटब्रेक, सो इसकी वजह से जो अफ्रीका और आसपास के जो अदर एरिया हैं उनमें काफ़ी सारा क्राइसिस स्टार्ट हो गया। So so these these area are exacerbating food and the nutrition insecurity for millions of people. So काफ़ी ज़्यादा लोगों के लिए फूड सिक्योरिटी की प्रॉब्लम स्टार्ट होने लगी है। Then so it need to be noted that, so बाद में ये बोला गया कि 2020 के जो Global Hunger Index है स्कोर है वो do not reflect the impact of COVID nineteen, मतलब उसमें जो Global Hunger Index में बाकी ये तो इकोनॉमिक वाले तो हैं, बस इसमें कोविड नाइन्टीन का कोई इफेक्ट नहीं है, मतलब इफेक्ट में उसको अभी काउंट नहीं किया गया है। सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद अफ्रीका और एशिया, मतलब अफ्रीका और South Asia have the highest number and under nutrition level है। सो अफ्रीका और साउथ एशिया में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट नंबर और अंडर न्यूट्रिशन लेवल है अमोंग द वर्ल्ड रीजन, बाकी अदर अदर वर्ल्ड से कंपेयर किया जाए तो। So with the 2020 G H I serious score जो 27.8 है और 26.0, जो कि ये है अफ्रीका का, ये है साउथ एशिया का। सो इस चीज़ को याद रखना, रेस्पेक्टली बोथ कंसीडर्ड सीरियस, और दोनों को सीरियस की कैटेगरी में रखा गया है। देन इसके बाद the world is not on track to achieve the second sustainable development goal. So जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल एसडीजी जिसको बोलते हैं, उसका जो दूसरा है हंगर खत्म करने, सो जो कि जो हंगर खत्म करना, सो ये दूसरा हो गया sustainable development goal. So the world is not a track, so world जो है को अभी ट्रैक को नहीं है, मतलब अगर ऐसा चलता रहा है तो वर्ल्ड हंगर को खत्म नहीं कर सकता और जो दूसरा जो एसडीजी गोल है उसको भी अचीव नहीं कर सकता अगर ऐसे ही चलता रहा तो। देन इसके बाद इंडिया के पर्सपेक्टिव में देखते हैं आखिर क्या है। So India has the highest prevalence of wasted children under the five years in the world. So पाँच साल के अगर पाँच साल में पाँच साल में देखा जाए तो इंडिया में हाईएस्ट नंबर है वेस्टेड चिल्ड्रन का under the five years, which reflect acute under nutrition, जो कि क्या रिफ्लेक्ट करता है, ये क्या दिखाता है एक्यूट अंडर न्यूट्रिशन लेवल या इन सब चीज इस चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है, इंडिया शो करता है। So with the score of 27.2 जो कि इंडिया का स्कोर है, India has level hunger that is serious, India को सीरियस कैटेगरी में डाला गया with the with score of 27.2। So it rank 94 out of 107, ये मैंने बता दिया था। कंट्री जो रैंकिंग निकली इंडिया की वो 94 थी, याद रखना, काफ़ी सारे एग्जाम में पूछी जाती है। देन इन 2019 इंडिया की जो रैंकिंग थी 102, ये भी याद रखना, एक साल पहले तक की भी रैंकिंग पूछी जा सकती है। देन इसके बाद इंडिया फीचर बिहाइंड, और इंडिया की जो पोजीशन है नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इंडोनेशिया, इन सब कंट्रीज से भी काफ़ी ख़राब है।
Then out of the total one zero nation country या नेशन या कंट्रीज है, only 13 countries far worse than the India. So India के बाद ऐसे 13 कंट्री हैं जिनकी पोजीशन या जिनके स्कोर काफ़ी ख़राब है। इसमें कौन सी कंट्री है? रवांडा होगी जिसकी 97 पोजीशन है, then Nigeria 98, then Afghanistan 99, इसको याद रखना बिकॉज ये हमारा नेबरिंग कंट्री है। Then Liberia 102, Mozambique 103, then Chad 107। Chad की सबसे खराब पोजीशन, सो इसको याद रखना, चैड 107 अमोंग अदर्स, सो ये याद रखना। देन इसके बाद परफॉर्मेंस देखा जाए तो इंडिया की परफॉर्मेंस क्या है? So performance on the indicator, so indicator था उनसे देखा जाए, सो अंडर नरिशमेंट में 40% ऑफ इंडिया पॉपुलेशन अंडर नरिशमेंट है 2017 और 19 के डेटा के हिसाब से। So it was the 16.3% during the 20, मतलब 2011 से लेकर 13 के बीच में sixteen point seventeen, sixteen point three था लोग, जो कि अब फोर्टीन पॉइंट फोर्टीन परसेंट है 2017-19 के डेटा के हिसाब से। सो ये अंडर न्यूट्रिशन का। देन चाइल्ड वेस्टिंग में देखा जाए 2015 से लेकर 19 के डेटा के हिसाब से 17.3% है, जो कि पहले 2010 से लेकर 14 तक 15.1%। सो इसमें हमने ठीक, सो इस चीज़ को याद रखना। देन इसके बाद है चाइल्ड स्टंटिंग, जो कि अभी है 34.7%। So it has improve significantly because पहले क्या था फिफ्टी फोर, 54% था 2000 में, और इस it lies in the 35% now, जो कि अब 35% से काफ़ी कम, मतलब 15% से ज़्यादा का हमने अचीवमेंट किया, इसमें ग्रोथ इंप्रूवमेंट किया। देन इसके बाद चाइल्ड मोर्टेलिटी में, सो चाइल्ड मोर्टेलिटी में जो कि अभी थ-, जो कि अभी इट वाज पहले जो था 5.2% था 2012 में, जो कि अब है 3.7%। सो इस चीज़ को याद रखना, ये सारा डेटा को। देन इसके बाद नो डेटा फ्रॉम 1991 का अगर देख सो कंपेयर किया जाए थ्रू द 2014 Bangladesh, India, Nepal and Pakistan, so that stunting is the concentrated among children children from household facing multiple forms. So अगर किसी बच्चे में स्टंटिंग या माल न्यूट्रिशन की प्रॉब्लम होती है तो वो काफ़ी मल्टीपल वे में दिखाई देती है। So so from the house of facing multiple form of deprivation. So इससे बीमारी होगी, तबीयत ठीक नहीं होगी और अदर प्रॉब्लम क्रिएट होगी, देन फाइनेंशियली होगी, देन एजुकेशन, ऐसी वो मल्टीपल, मल्टीपल फॉर्म ऑफ मतलब ऐसी काफ़ी सारी प्रॉब्लम को फेस किया जाए मल्टीपल फॉर्म में। सो इसके अलावा जैसे हो गया dietary diversity, then low levels of maternal education, then household poverty, then ये सारी चीज़ों को रिफ्लेक्ट करेगा। देन इसके बाद during this period India experience a decline in under 5 mortality. So इस पीरियड में जो अंडर 5 में जो की जो मोर्टेलिटी रेट है वो काफ़ी तेज़ी से डिक्लाइन हुई है। सो इन, इसने इस, सो इस, इस सेक्टर में, सो मतलब इस, इस कैटेगरी में इंडिया ने काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया। So driven largely, driven largely by a decrease in death from the birth, so कि जो कि ट्रॉमा या चीज़ में जो कि डेथ की जो रेट था वो काफ़ी तेज़ी से डिक्रीज हुई है। देन नियोनेटल इन्फेक्शन है वो काफ़ी कम हुआ, then pneumonia, then diarrhoea and report है, ये सा-, ये सारी चीज़ें वो काफ़ी कम रिपोर्ट हुई हैं। सो इस चीज़ में सो इस सब पीरियड में इंडिया ने इन सब चीज़ों में काफ़ी अच्छा मतलब रोल प्ले किया है।
सो इसके बाद expert think that poor implementation process, so so जो इंडिया की जो पोजीशन है वो काफ़ी काफ़ी ख़राब बताई गई है Global Hunger Index 2020 according. So expert ने बोला गया है कि expert think that poor implementation process and lack of effective monitoring and so and soiled approach to tackling the malnutrition often the result in poor nutrition indicator. So जो कि पुअर इम्प्लीमेंट पुअर इम्प्लीमेंटेशन प्रोसेस हो गया, ये इफेक्टिव मॉनिटरिंग नहीं हो रही, सो इस सब चीज़ों की वजह से पुअर न्यूट्रिशन इंडिकेट ऐसी चीज़ें हो रही हैं इंडिया में। Then इसके बाद में परफॉर्मेंस ऑफ लार्ज स्टेट, जो, जो लार्ज स्टेट है लाइक उत्तर प्रदेश हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, सो इन सब स्टेट में पॉपुलेशन काफ़ी बड़ी है और जो पॉपुलेशन है वो मैक्सिमम या तो अनएजुकेटेड है या उनके या गरीब है। सो इसी चीज़ की वजह से वो काफ़ी सारे मतलब इंडिया की या देश की काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट करते हैं। सो इसी भी चीज़ की वजह अगर वो स्टेट ठीक से ठीक से परफॉर्म नहीं करेंगे तो वो इंडिया की पोजीशन को भी हार्म करेगा। So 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 the state need to be improve to see an overall change of India ranking. So अगर इंडिया को अपनी रैंकिंग में चेंज लाना हुआ तो इन बड़े स्टेट पर थोड़ा फोकस करना पड़ेगा अपने, अगर, अगर इंडिया को अपनी रैंकिंग में चेंज लाना होगा। सो, और इसके हिसाब से एक डेटा क्या है कि every fifth child born in the India is in Uttar Pradesh. So पांच में से एक चाइल्ड, पांच में से अगर एक बच्चा जन्म लेता है तो पांच में से एक बच्चा होता है वो उत्तर प्रदेश में होता है। सो ये डेटा बताया गया है। Then the national average is affected a lot of by the state, like ये बताया गया कि नेशनल एवरेज अगर कोई इफेक्टेड होता है उसमें बड़े स्टेट को होता है लाइक यूपी बिहार महाराष्ट्र, यूपी बिहार मध्य प्रदेश ही हो गया। सो इसके बाद the state which actually have a combination of high level malnutrition and they contribute a lot to the population of the country. So इनमें हाई लेवल माल न्यूट्रिशन होता है, सो इसी वजह से वो काफ़ी वो इंडिया के एवरेज को और थोड़ा करने के मतलब नीचे गिराने के कंट्रीब्यूट करता है। सो इसी वजह से बड़े स्टेट्स पर थोड़ा फोकस करना पड़ेगा अगर इंडिया का इसको ठीक करना होगा तो। Then इसके बाद अदर रीजन हो जाते हैं। So the country has one of the most impressive portfolio of the programme and policy, जो प्रोग्राम और पॉलिसीज हो गया सो उनको ठीक से इम्प्लीमेंटेशन हो गया, इम्प्लीमेंटेशन ना होना, सो ये भी एक बड़ा रीजन होगा। Then इसके बाद however the ground realities are quite dismal. So ये सब पॉलिसीज तो ऑन पेपर तो काफ़ी अच्छा बुक्स में या ऑन पेपर तो काफ़ी अच्छी होती है, पर उनकी जो इम्प्लीमेंटेशन है या जो ग्राउंड वर्क है वो दिखाई नहीं देता या वो ठीक से नहीं, तो इसी वजह से ground reality are quite dismal. So ground जो ग्राउंड रियलिटीज हैं वो इतनी ठीक नहीं है, जो कि ऑन पेपर तो ठीक रहते हैं पर ग्राउंड रियलिटी नहीं ठीक रहते। सो इस ये एक बड़ा मेन रीजन है। Then इसके बाद researcher show that that are top down approach है, जो कि अपनी टॉप डाउन अप्रोच है या पुअर इम्प्लीमेंटेशन हो गया process, then lack of effective monitoring हो गया। सो ये सब काफ़ी सारे ऐसे पॉइंट है वो इंडिया के स्कोर को गिराते हैं। सो इस चीज़ को थोड़ा याद रखना, मतलब इस चीज़ को, इस चीज, मतलब इस चीज़ पर या इस पॉइंट पर थोड़ा फोकस करना पड़ेगा। सो इसके बाद we must integrate action to make public health and nutrition a priority across each other. So इस चीज़ को याद, सो सब चीज, इस, सो इस सब सेक्टर को इंटीग्रेट करना पड़ेगा अगर इंडिया को अगर इस सेक्टर में या इसमें अगर अपनी पोजीशन थोड़ा इंप्रूव करनी है तो। Then इसके बाद अगर करना है तो क्या करना पड़ेगा। सो ऐसे फाइव मेजर लेने पड़ेंगे to prevent exer-, to prevent exacerbation of hunger. So ऐसे हंगर को और मिटाने के लिए ऐसे फाइव मेजर लेने पड़ेंगे। कौन कौन से मेजर हो गए? पहला हो गया safeguard and promote access to nutrition safe and affordable diet. So ऐसे safeguard promote access to nutrition, nutrition के ऐसे सेफ गार्ड प्रमोट करने पड़ेंगे और सेफ एंड अफोर्डेबल डाइट भी प्रमोट करनी पड़ेंगे। Then दूसरा होगा invest in improving maternal and child nutrition through pregnancy, infancy and infancy and early childhood. So मतलब इन्वेस्टमेंट लानी पड़ेगी किसमें, चाइल्ड न्यूट्रिशन हो गया, और चाइल्ड न्यूट्रिशन कब, जो प्रेगनेंसी के दौरान हो गया या इन्फेंसी के दौरान हो गया, अर्ली चाइल्डहुड में, तो बच्चे के बचपन में। सो ऐसी इन्वेस्टमेंट लानी पड़ेगी, इन्वेस्टमेंट को या और इम्प्रूव करना पड़ेगा। Then third हो गया reactivate and scale up services for the early detection and treatment of, of child wasting. So child wasting का जो है, चाइल्ड वेस्टिंग है जो ट्रीटमेंट है उनको और रीएक्टिवेट करना पड़ेगा, स्केल अप मतलब और जो सर्विस है उनको और स्केल अप करनी पड़ेगी और अच्छी करना पड़ेगा। Then इसके बाद maintain the provision of nutrition and safe school meal. So school की जो स्कूल में जो खाना मिलता है उसको और थोड़ा और थोड़ा ठीक करना पड़ेगा, उसकी क्वालिटी और, और अच्छी करनी पड़ेगी, या जो प्रोविजन है स्टूडेंट न्यूट्रिशन की उनको थोड़ा मेंटेन करके चलना पड़ेगा, वनरेबल जो कि वनरेबल चिल्ड्रन है। Then उसके बाद expand social protection to safeguard access to the nutrition and diet and essential service. So जो कि सोशल प्रोटेक्शन देना पड़ेगा, सो या सेफ गार्ड प्रोवाइड करना पड़ेगा एक्सेस टू जो कि एसेंशियल सर्विस है या जो डाइट होगी न्यूट्रिएंट डाइट है उनके लिए एक्सपेंड सोशल प्रोटेक्शन, उनके लिए सोशल प्रोटेक्शन और ज़्यादा एक्सपेक्ट मतलब और एक्सपेंड करनी पड़ेंगे। सो इस चीज़ को, इस, इसी चीज़ की वजह से इंडिया की जो पोजीशन हो गया या स्कोर हो गया Global Hunger Index में, वो इसी वजह से और ज़्यादा और इम्प्रूव हो सकेगा। सो इस चीज़ को थोड़ा याद रखना पड़ेगा अगर इंडिया को अपना, अगर अपना इसको और ठीक करना पड़ेगा। Then इसके बाद hunger and under nutrition can not, can not और should not be fixed by, by a mere calorie provision. So कि सही बोला है कि हंगर और अंडर न्यूट्रिशन की जो है प्रॉब्लम है वो, वो कैलोरी प्रोविजन की वजह से वैसे से उसको फिक्स नहीं कर सकते या उसको ठीक नहीं कर सकते। सो जो कि सो इसके अलावा करने का सो इसी वजह से ऑल स्टेक होल्डर जो कि सभी स्टेक होल्डर हैं are steered by the robust leadership must pay एक, एक रोबस्ट लीडरशिप लानी पड़ेगी, एक मेन लीडरशिप लानी पड़ेगी, मतलब सभी के सभी स्टेक, स्टेक होल्डर को साथ में लाना पड़ेगा।
और इस, और इस मूवमेंट और उस मूवमेंट को या इस प्रॉब्लम पर अटेंशन पे अटेंशन मतलब प्रॉब्लम पर अटेंशन लाना पड़ेगा to making balance healthy diet, मतलब हेल्थी डाइट को बनाने के लिए which are which are climately climate friendly होनी चाहिए, देन अफोर्डेबल एंड एक्सेसिबल, मतलब क्लाइमेट फ्रेंडली होनी चाहिए, देन अफोर्डेबल होनी चाहिए, देन एक्सेसिबल होनी चाहिए सभी के लिए। सो, सभी स्टेक होल्डर जितने भी और पार्टी सोशल हैं, सोशल पीपल हैं, ऑर्गेनाइजेशन सब, सभी को एक साथ आना पड़ेगा और इस चीज़ को टैकल करना पड़ेगा ठीक से। सो, अगर आपने UPSC Library को सब्सक्राइब नहीं किया तो please subscribe the UPSC Library and press the bell icon for the more updates. धन्यवाद।